अंदर खाने से खबर आई कि मनीष कश्यप को बेतिया में इसीलिए न्यायालय में नहीं लाया गया क्योंकि मनीष अगर बेतिया में आता है तो इतना हुजूम मनीष कश्यप के लिए आएगा कि सरकार संभाल नहीं पाएगी। मनीष कश्यप के इस फोटो को देखिए और देखकर ये सोचिए कि जो आदमी पिछले तीन महीने से मदुरई मदुरई के कारा मंडल में बंद है, उस आदमी को बेतिया नहीं लाया गया, जबकि जज साहब ने कहा था कि आपको फिजिकली मनीष कश्यप को पेश करना ही होगा। मदुरई के तरफ, मदुरई जो जेल है वहां से कहा गया था कि आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पेशी करवा दीजिए। बेतिया के जज साहब ने कहा कि नहीं भाई साहब, आपको मनीष कश्यप को लाना ही पड़ेगा। और उसके बाद जब मनीष कश्यप की पेशी कोर्ट में नहीं हो रही है, तब सोशल मीडिया पर लोग लिख रहे हैं कि एक बिहार का लड़का इतना ताकत रखता है कि उसको कोर्ट में पेश करने के लिए इसीलिए नहीं ला जा, लाया जा रहा है क्योंकि वो आएगा तो भीड़ बेकाबू हो जाएगी और उस भीड़ को संभालना पुलिस और प्रशासन के बस की बात नहीं होगी। मनीष कश्यप ने क्या हासिल किया है, मनीष कश्यप ने क्या खोया है, मनीष कश्यप गुनहगार है, इन सारी बातों के बीच इस बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि मनीष कश्यप के अंदर इतनी ताकत है कि वो आदमी अगर आज भी आता है तो पुलिस प्रशासन के पसीने छूट जाएंगे, क्योंकि मदुरई के जेल के बाहर रोज दो सौ मजदूर खड़े होते हैं और लाइन में लगकर मनीष कश्यप से मिलने की कामना करती है। मनीष कश्यप ने यह पाया है और यही बात शायद बिहार वासियों को बताना बहुत जरूरी है। मनीष कश्यप को लेकर बहुत सारे बात चल रही हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात जो फिलहाल चल रही है वो यही है कि आखिर मनीष कश्यप को कोर्ट में पेश क्यों नहीं किया गया। जब बेतिया के जज साहब ने कहा कि दो हज़ार बीस में मनीष कश्यप पर एक केस हुआ था, मारामारी करने का केस था चुनाव के वक्त, हो सकता है फर्जी हो, हो सकता है सही हो। जज साहब ने कहा कि मनीष कश्यप को मदुरई के जेल से बेतिया लाया जाए, उनको फिजिकली अपीयर करवाया जाए, लेकिन मनीष कश्यप को फिजिकली अपीयर नहीं करवाया गया। और मदुरई जेल के तरफ से जब इस बात के लिए कहा गया कि आप हमको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पेशी का मौका दीजिए, तब जज साहब ने इसको बिल्कुल इनकार कर दिया। लेकिन हिम्मत देखिए कि जज साहब के बोलने के बाद भी मनीष कश्यप को बेतिया नहीं लाया गया। पूरी कहानी आपको बताएंगे और बताएंगे कि कैसे एक नेता बनने वाला है, बताएंगे कि कैसे जेल से ही नेता बना जाता है, बताएंगे कि मनीष कश्यप ने क्या बदलाव लाया है। लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिएगा, मेरा नाम प्रशांत राय है। ये वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार की एक ऐसी टैक्सी की कंपनी है जो आपको आधे किराए में पूरा बिहार घुमाती है। आपको पटना एयरपोर्ट से बिहार के किसी भी गांव में जाना हो या बिहार के किसी भी गांव से पटना आना हो, आपको प्ले स्टोर पर जाना है, रोडवेज का ऐप डाउनलोड करना है, आधे किराए में आप पूरा बिहार घूम लेंगे। अब लौटते हैं इस मनीष कश्यप पर, जो मनीष कश्यप ये अपराधी इकाई का जो दफ्तर है पटना का, वहां पर नीचे बैठा हुआ मनीष कश्यप है। ये जगदीशपुर थाना है जहां पर मनीष कश्यप ने सरेंडर किया था और ये मनीष कश्यप है जो एयरपोर्ट पर जा रहा था तो कह रहा था कि हम बिहारियों को मिलकर बिहार के लिए लड़ना होगा। लेकिन इन सब बातों से इतर एक बात तो है, मनीष कश्यप ने हासिल तो बहुत कुछ किया। वो जेल गया, उस पर एनएसए लगाया गया, कई सारे पहले के मुकदमों को खोला गया, पहले के ही मुकदमे के चलते उसके कुर्की जब्ती का आदेश जारी हुआ। लेकिन मनीष कश्यप का रौला इतना है कि अभी लोग अंदर खाने में बात कर रहे हैं कि मनीष कश्यप अगर बेतिया फिजिकली कोर्ट में पेश होने आता तो वहां लोग जमा हो जाते और इतने तादाद में लोग जमा होते कि उनको संभालना मुश्किल था। कहा जाता है कि मनीष कश्यप लोगों के दिलों पर राज करता था, कर रहा है और करता रहेगा। इस लाइन का मतलब अगर आपको समझना है तो आपको कन्हैया कुमार वाले प्रकरण की याद दिलाते हैं। कन्हैया कुमार की भी कोर्ट में पेशी हुई थी। कन्हैया कुमार जब कोर्ट में पेशी के लिए जा रहे थे तो उनका कॉलर पकड़कर उनके माथा और उनके गाल पर चमेटा दिया गया था। लेकिन जब कन्हैया निकले तो कन्हैया नेता बन चुके थे। कन्हैया जेल में जाकर और बड़ा बन गए और मनीष कश्यप के साथ भी शायद यही हो रहा है। जानने वाले जानते हैं कि एनएसए मनीष कश्यप से हटेगा, वो आज हटे या छह महीने के बाद हटे, हटना तो है ही क्योंकि उसमें कोई दम नहीं है। लेकिन मनीष कश्यप को जब पेश करना था कोर्ट में और वो कोर्ट में पेश नहीं होते हैं तो इस पर अब लोग और एक तरीके से सोचना शुरू कर रहे हैं कि क्या वाकई में मनीष कश्यप इतने बड़े हो गए हैं कि उनको पेश करने से सरकार डर रही है। जब कोर्ट कहता है कि आपको पेश करना है तब भी आप पेश नहीं कर रहे हैं। और वो लोग जो इस बात की दुहाई देते हैं कि हम संविधान में भरोसा रखते हैं और उसी संविधान का एक हिस्सा न्यायालय होता है, मतलब कि कोर्ट होता है, तो कोर्ट के बात को नहीं मानना कहीं ना कहीं यह दर्शा रहा है कि मनीष कश्यप का ओहदा इतना बड़ा हो गया है कि वो जानते हैं कि अगर मनीष कश्यप बिहार आ गया तो लोग अपने आप पर काबू नहीं रखेंगे, उसको उसकी एक झलक पाने के लिए कोर्ट के पास जमा होंगे और भीड़ इतनी इकट्ठा हो जाएगी कि कोई उस भीड़ को संभाल नहीं पाएगा। मनीष कश्यप अब वो नाम बन चुके हैं जिस नाम की तलाश एक तरीके से लोगों को थी, एक युवा चेहरा जो एनएसए के द्वारा, एनएसए के चलते जेल में बंद है, लेकिन लोगों की भावनाएं उनसे अभी भी जुड़ी हुई हैं। बाकी मनीष कश्यप व्यवहार न्यायालय में क्यों नहीं लाए गए बेतिया के, ये सवाल है। सवाल है कि कोर्ट जब कहता रहा कि आप उनको फिजिकली प्रेजेंट कराइए, फिर भी उनको नहीं लाया गया, ये भी सवाल है। सवाल है कि इसका प्रशासन के पास इतना बूता नहीं था कि मनीष कश्यप को लाया जाए और भीड़ पर भी काबू पाई जाए, और अगर ऐसा कुछ नहीं था तो अब तक कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट क्यों नहीं आया है कि मनीष को बेतिया के कोर्ट में क्यों नहीं पेश किया गया।
मनीष कश्यप के लिए कहा गया था कि वो अब नेता बन जाएंगे। कल सुशील मोदी ने मनीष कश्यप के लिए पोस्ट डालकर एक तरीके से इस बात की पुष्टि कर दी और मनीष, मनीष कश्यप का बेतिया ना लाया जाना कहीं ना कहीं उनके हक में है, क्योंकि अब उनका नाम और जोर शोर से लोग ले रहे हैं, पूछ रहे हैं कि आपने पेश क्यों नहीं किया, पूछ रहे हैं कि क्या आप भीड़ से डर गए थे, पूछ रहे थे कि क्या उनका समर्थन सरकार नहीं देख पाती इसलिए उनको नहीं लाया गया। और इन तमाम सवालों के बीच मनीष कश्यप अभी भी मदुरई के जेल में बंद है, पिछले नब्बे दिनों से बंद हैं और पता नहीं कब तक बंद रहेंगे। धन्यवाद।